प्रणाम दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करेंगे महाभारत के एक ऐसे पात्र के बारे में जिनके व्यवहार और व्यक्तित्व ने हम सबको प्रेरित किया है। वो थे भीष्म पितामह। तो जिनके बारे में आज जानने वाले हैं कि इनका जन्म स्थान कौन सा था, इनके माता-पिता कौन थे, इन्हें इच्छा मृत्यु का वरदान किसने दिया था, इनका नाम भीष्म कैसे पड़ा, इसके अलावा इनके गुरु कौन थे। तो आइए इस वीडियो में आज सब कुछ जानते हैं। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों तक जरूर पहुंचाइएगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, महाभारत में माता गंगा और राजा शांतनु की आठवीं संतान के रूप में एक बालक का जन्म होता है। नाम होता है देवव्रत। देवव्रत बचपन से ही बहुत ही प्रतिभाशाली बालक होता है, जिसकी शिक्षा परशुराम जी द्वारा दी जाती है। इसलिए उनके अस्त्र और शस्त्र सिखाने वाले गुरु थे परशुराम जी। जब देवव्रत धीरे-धीरे बड़ा होता है और उसके पराक्रम के चारों ओर डंके बज जाते हैं, जैसा कि आप सब जानते हैं, माता गंगा के जाने के बाद राजा शांतनु अकेले पड़ जाते हैं। एक दिन वो जब भ्रमण के लिए गए हुए होते हैं, तभी उनकी मुलाकात एक नाविक युवती सत्यवती से होती है। राजा शांतनु सत्यवती से विवाह करना चाहते हैं, लेकिन सत्यवती के पिता उनके सामने एक ऐसी शर्त रख देते हैं कि राजा शांतनु उदास होकर वापस अपने शिविर में आ जाते हैं। लेकिन जब देवव्रत को ये बात पता चलती है कि मेरे पिता उदास हैं, तो वो उसका कारण जानने के लिए बेकाबू हो जाते हैं और उसका कारण जब उन्हें पता चलता है तो वो सीधे सत्यवती के पास पहुंच जाते हैं और कहते हैं कि आप मेरे पिताजी से विवाह कर लीजिए। लेकिन सत्यवती कहती हैं कि मेरे पिता ने उनके सामने एक शर्त रखी है, जो शर्त है कि मेरे बच्चे ही उत्तराधिकारी होंगे, यानी कि जब भी राज्य मिलेगा वो मेरे बालकों को ही मिलेगा, आपको नहीं मिलेगा। ऐसी शर्त मेरे पिता ने रखी है। यदि वो शर्त मान लेते हैं तो मैं विवाह करने के लिए तैयार हूँ। तब देवव्रत दोनों बाहें उठाकर भीषण प्रतिज्ञा करते हैं कि आज के बाद मैं ब्रह्मचारी रहूंगा, यानी कि शादी नहीं करूंगा, तभी आपके बच्चे ही राज्य के उत्तराधिकारी बनेंगे। ये देखकर उनके पिता बड़े ही खुश होते हैं, उनकी पितृभक्ति देखकर, और उन्हें इच्छा मृत्यु का वरदान देते हैं। और उसी समय से उनका नाम भी भीष्म पड़ जाता है, क्योंकि उन्होंने भीषण प्रतिज्ञा ली, इसलिए उनका नाम पड़ गया भीष्म। दोस्तों, महाभारत की कथा में आगे आता है कि जब दुर्योधन सुई की नोक के बराबर भी जमीन देने के लिए पांडवों को मना कर देता है, तब युद्ध अनिवार्य हो जाता है और पितामह भीष्म कौरवों की तरफ से युद्ध करते हैं और इधर पांडवों की तरफ से भगवान श्री कृष्ण उनके सारथी बनते हैं अर्जुन के।
तो जब भीषण युद्ध होता है और पितामह भीष्म जब बाणों से छलनी होकर जमीन पर गिर जाते हैं, तब एक दिन भगवान श्री कृष्ण पांडव द्रौपदी के साथ में पितामह भीष्म से मिलने जाते हैं और उनसे जब बातें करते हैं तब पितामह भीष्म उन्हें धर्म की कुछ नीतियां बताते हैं। लेकिन जब द्रौपदी ये बात सुनती हैं तो दूर खड़ी हुई हंसने लगती हैं और कहती हैं कि पितामह, आज आप बड़े ही धर्म की बात करते हैं, उस दिन आपका धर्म कहाँ गया था जब भरी सभा में मेरा चीर हरण हो रहा था, यानी कि मेरे, मेरी साड़ी खींची जा रही थी। तब पितामह भीष्म कहते हैं कि पुत्री, ये बात मैं अच्छे से जानता था कि एक न एक दिन इस प्रश्न का उत्तर मुझे जरूर देना पड़ेगा, क्योंकि उस समय मैं दुर्योधन का दिया हुआ अन्न खा रहा था जो कि पाप की कमाई से जमा किया हुआ था, इसलिए मैं उस दिन चाहकर भी कुछ नहीं बोल पाया। तब द्रौपदी ने पूछा कि आप आज धर्म की बातें कैसे कर रहे हैं पितामह? तब पितामह भीष्म कहते हैं कि पुत्री, आज अर्जुन के बाणों से मेरे हृदय का वो सारा खून बहकर चला गया है, इसलिए आज मैं पूरी तरह से शुद्ध हो गया हूँ, इसलिए आज मैं धर्म की बातें कर रहा हूँ। तब द्रौपदी भीष्म पितामह को प्रणाम कर। दोस्तों, जैसा कि हम बात कर चुके हैं कि पितामह भीष्म को इच्छा मृत्यु का वरदान था, इसलिए उन्होंने अपने प्राण को रोके रखा। उनका मानना था कि जब सूर्य उत्तरायण में आएगा तभी मैं प्राण त्यागूंगा, क्योंकि उस दिन जिसके भी प्राण जाते हैं उस व्यक्ति की मुक्ति हो जाती है, उसको बार-बार जन्म नहीं लेना पड़ता है। इसलिए उन्होंने सूर्य के उत्तरायण होने तक कई दिनों तक इंतजार किया। इसके साथ ही एक बात और भी कही जाती है कि पितामह भीष्म ने प्रतिज्ञा ली थी कि जब तक मैं हस्तिनापुर को पूरी तरह से सुरक्षित नहीं कर दूंगा तब तक अपने प्राण नहीं त्यागूंगा। जब कौरवों और पांडवों का युद्ध होता है और युद्ध में पांडवों की विजय हो जाती है, तब उन्हें ऐसा विश्वास हो जाता है कि अब हस्तिनापुर पूरी तरह से सुरक्षित है, इसलिए भी वो अपने प्राण त्याग देते हैं। तो आशा करता हूँ पितामह भीष्म से जुड़ी ये छोटी सी जानकारी आप सबको पसंद आई होगी। आप सबका कीमती समय देकर वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।